हाय फ्रेंड्स, मैं Ashwin, very good morning. I hope आप सभी अच्छे होंगे। वर्ड ऑफ द डे इस सीरीज का ये सेशन नंबर 89 है और आज की हमारी चॉइस है वर्ड Opine. आइए आगे की स्लाइड में इस वर्ड Opine को डिटेल में जानते हैं। पहली बात, ये जो वर्ड Opine है ये एक वर्ब है और बहुत ही सिंपल है इस वर्ड को सीखना। एक्चुअली में ये जो वर्ड Opine है ये ओपिनियन से बना हुआ है। ओपिनियन एक नाउन है और Opine वर्ब है। इनफैक्ट ओपिनियन नाउन की ही वर्ब फॉर्म है Opine. आप सब पहले से ही ओपिनियन का मीनिंग जानते हैं। क्या मीनिंग है? राय, हाँ, सुझाव। यही तो ओपिनियन का मीनिंग है कि आप कोई राय दे रहे हैं, कोई सुझाव दे रहे हैं, कुछ आइडियाज शेयर कर रहे हैं। Opine का भी यही मीनिंग है, सुझाव देना, सुझाव देना, राय देना। पढ़िए, it means to express your opinion. इसका यही मतलब है कि आप अपने मन की बात या अपना जो ओपिनियन है, जो राय है, वो साझा कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, राइट। मैं आपको पहले इसके सिमिलर वर्ड्स दिखाता हूं। ये देखिए, suggest, state, speculate, surmise, guess, advice. एक तरीके से वो वर्ड जिनका मतलब ही होता है किसी प्रकार से कुछ राय देना, किसी को किसी प्रकार का कोई सुझाव देना कि ऐसा होना चाहिए या वैसा होना चाहिए। अब सिमिलर वर्ड्स में एक ये वर्ड बहुत अच्छा है और सरमाइज वर्ड भी अच्छा है, याद कर लीजिएगा आप सभी लोग। एग्जाम्पल देखिए, how can we opine about the results of the elections held in the other state. यार इलेक्शंस दूसरे स्टेट में हुए हैं और आप हमसे रिजल्ट्स पूछ रहे हैं कि कैसा रहेगा, तो दूसरे स्टेट में जो इलेक्शंस हुए हैं उसके रिजल्ट्स को लेकर हम कैसे कोई सुझाव या हम कैसे कोई राय दे सकते हैं, हम कैसे कुछ प्रेडिक्शन कर सकते हैं। एक तरीके से यहाँ पर Opine का मीनिंग कुछ प्रेडिक्ट करने के जैसा है। एग्जाम्पल नंबर टू देखिए, you should pursue your career in arts and cinema. आपको आर्ट्स और सिनेमा में करियर बनाना चाहिए। माय ब्रदर वंस ओपाइंड, कभी मेरे भाई ने ये बात बोली थी। Opine वर्ब की फॉर्म्स बड़ी ही सिंपल हैं, आपको सिर्फ ईडी ऐड कर देना है या यूं समझिए ई तो लगा ही है, डी ऐड कर देना है। तो Opine करने का क्या मतलब हुआ? कोई राय देना, कोई सुझाव देना। आप में से जिन भी लोगों को मेरा English grammar, vocab and comprehension का ऑनलाइन कोर्स बाई करना हो तो ये एप्लीकेशन है हमारा Ashwin Classes Lucknow. आप इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप एक आईफोन यूज़र हैं या आप लैपटॉप पे, डेस्कटॉप पे एप्लीकेशन को रन करना चाहते हैं तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दिए हुए हैं, वहाँ से आप एक्सेस कर सकते हैं। लेटेस्ट सेशंस, लेटेस्ट अपडेट्स और पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। ये अश्विन क्लासेस के नाम से है। किसी भी प्रकार के कंफ्यूजन में ये नंबर है, आप इस पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप में से जिन भी लोगों को मुझसे ऑफलाइन क्लासेस करनी हो इंग्लिश की, तो मैं आलमबाग लखनऊ में फिनिक्स मॉल के पास पढ़ाता हूँ। आप यहाँ आकर के मुझसे क्लासेस ले सकते हैं। आज के इस सेशन में इतना ही। I hope आप सबने एंजॉय किया होगा। Opine वर्ड वैसे बहुत कठिन तो नहीं है, लेकिन हो सकता है आपने ध्यान न दिया हो कभी इस वर्ड पे, क्योंकि थोड़ा सा कम यूज़ होने वाला वर्ड है, कम देखा जाने वाला वर्ड है। तो मेरा ये एफर्ट आपको कैसा लगा मुझे आप कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। Thank you so much, bye, take care, keep learning. जय भोलेनाथ, जय शिव शंकर।